नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपनी ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आई हुई है। हथेली का आकार वस्तुतः आयताकार है, दार्शनिक हथेली है। आगे चलकर निश्चित रूप से अगर आप तैंतीसवें वर्ष से अगर इसकी गणना करते हैं तो थर्टी थ्री ईयर से जो सकारात्मक सोच है वो बहुत प्रबल रूप से आपके जीवन में बनी रहेगी। दूसरी बात है, एनालिटिकल किस्म का आपका व्यक्तित्व उजागर होता हुआ यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं यहाँ पे बता रहा है कि आप दार्शनिक किस्म के व्यक्तित्व के व्यक्ति रहेंगे। अगर हम करियर का मामला देखते हैं तो जिसमें बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता हो या जिसमें जो है मस्तिष्क से बहुत ज़्यादा काम चलता हो, ऐसा करियर, ऐसा काम आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा, ज़्यादा उन्नति देने वाला रहेगा और ऐसे नौकरी में, ऐसे करियर में आप खूब तरक्की भी करेंगे। जिस कार्य में शरीर की मेहनत बहुत ज़्यादा पड़ती हो, ऐसा कार्य आपके लिए सुटेबल भी नहीं रहेगा, न तो ज़्यादा तरक्की देने वाला रहेगा और न ज़्यादा आप उसमें कामयाबी भी पाएंगे। यहाँ पे शानदार आपका भाग्य योग बन रहा है, लेकिन सबसे पहले हम कमाल की कुछ चीज़ें हैं उनको देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो ये जो उंगली है आपकी, इसे कहते हैं इंडेक्स की फिंगर, अंग्रेजी में कहते हैं, और तर्जनी की उंगली इसे हिंदी में कहते हैं, तर्जनी की उंगली, ठीक है ना। इसके नीचे का जो है, इस उंगली के नीचे का जो ये भाग है, ये हमारी हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं, ये देव गुरु वृहस्पति जी हैं, ठीक है ना। ये ऋषियों के भी गुरु हैं, देवताओं के भी गुरु हैं और कहीं ना कहीं ब्राह्मणों के भी गुरु हैं। इनसे न तो किसी की बड़ी पदवी है, न किसी का बड़ा पद है, और न गुरुओं में कोई इनसे श्रेष्ठ है, ठीक है ना। ये देवताओं के भी गुरु हैं, ऋषियों के भी हैं और ब्राह्मणों के भी गुरु हैं। अब ये आपकी हथेली में बहुत सुंदर और पुष्ट है, बैठा हुआ नहीं है, सुंदर है, पुष्ट है, खूबसूरत दिखाई दे रहा है और इसमें शानदार कुछ लकीरें, कर्म स्थान की और भाग्य स्थान की ओर जाती हुई दिखाई दे रही है। किसी भी व्यक्ति का अगर इस प्रकार का बृहस्पति हो तो विद्या है, संतान है, पत्नी है, भाग्य है और धर्म, इतनी सारी चीजों को ये कंट्रोल करता है। यहाँ लेकिन इस बृहस्पति में एक कमी आ जाती है। ऐसा जो जातक होता है वो बहुत अधिक अनुशासन प्रिय हो जाते हैं, तो सामने वाले उन्हें अभिमानी समझने बैठ जाते हैं, ठीक है ना, अभिमानी समझने लगते हैं। इससे आपको बचना होगा। कहते हैं ना, हमारे शास्त्रों में कहा गया है कि इस प्रकार का बृहस्पति पर्वत हथेली के सवा लाख दोषों को दूर करता है। और महर्षि पाराशर कहते हैं, किम कुर्वन्ति ग्रहे सर्वा यस्य केंद्रे बृहस्पति ही। ऐसा बृहस्पति पर्वत जातक में मजबूत शारीरिक गठन देता है, लेकिन मीठा खाने की प्रवृत्ति को भी बताता है। ऐसे जातक के पास बहुत सारे मौके आने बैठने बैठ जाते हैं, ठीक है ना। जो ऐसा जातक होता है उसके पास बहुत सारे मौके आने लगते हैं, जो कंफ्यूजन भी क्रिएट करता है, तो इससे बचना है। आपका बृहस्पति बहुत शानदार है, ये बता रहा है अगर आप शिक्षा का क्षेत्र, इंजीनियरिंग के क्षेत्र, चिकित्सा है, मैनेजमेंट है, वाणिज्य है, कानून है, इन क्षेत्रों में अगर कार्य करने की सोच रहे हैं तो निश्चित रूप से आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। दूसरी बात देखिएगा, इसी में इस बृहस्पति पर्वत से आप देखेंगे यहां से शनि पर्वत से एक रेखा इस प्रकार से एक रेखा आ रही, भाग्य स्थान पे मछली का चिन्ह बन रहा है और उसका एक ब्रांच निकल करके सूर्य पर्वत पर आती हुई दिखाई दे रही स्पष्ट रूप से, अभी मजबूत हो रही है। कम से कम आपको अगर मैं जो उपाय दे रहा हूं आपको, आप विधि पूर्वक करते हैं तो कम से कम एक साल के अंदर चीज़ें ठीक हो जाएंगी। और उनतीसवें या तीसवें वर्ष में, पहले तो उससे पहले छः महीने के अंदर ही आपकी जो है अच्छी खबर आ जाएगी, नहीं तो एक साल के बाद अगर आप सही से मैनेज करते हैं, उपाय करते हैं, तो नौकरी लगने की संभावना दिखाई दे रही है।
और ये स्पष्ट बता रहा है कि दो वर्षों के बाद, लगभग इसी दो वर्षों के अंदर अंदर, ठीक है ना, दो से ढाई वर्षों के अंदर अंदर अगर आप मेहनत करते हैं तो कहीं ना कहीं जो है आपके राजयोग बन रहे हैं। अब ये ब्रांच निकल रही है, अब मैंने बता दिया है ना, आपका शंका अगर नौकरी की को लेके है तो जो क्षेत्र है, किन क्षेत्रों में आपको उन्नति मिलेगी, आप सुटेबल रहेंगे, कामयाबी ज़्यादा पाएंगे, ये हमने बता दिया है वृहस्पति को देख करके। अब इसका समय है कम से कम ढाई वर्षों तक, इसका बढ़िया अच्छा समय बना हुआ है कि अगर आप मेहनत करते हैं, अपने फोकस को बढ़ाते हैं और जो आपके अंदर ये नेगेटिव ऊर्जा है जिसके बारे में मैं अब बताऊंगा, उस नज़र दोष को, जो नज़र दोष आप पे लगा हुआ है, नज़र लगी हुई है, उसको अगर आप दूर करते हैं तो निश्चित ही जो है ढाई वर्षों के अंदर अंदर आपका राजयोग फलित होगा, आपको नौकरी मिल जाएगी। अब यहाँ पे ये वाला जो ब्रांच है, यहाँ पे सूर्य पर्वत से मिल रही है, किससे? शनि के पर्वत से निकल करके मछली का एक ब्रांच कहाँ मिल रहा है? सूर्य पे। अगर कोई भी लकीर हो या किसी लकीर की ब्रांच हो, वो सूर्य पर्वत पर मिल जाती है तो ऐसे व्यक्ति को जुडिशरी और मैनेजमेंट के क्षेत्र में बहुत बड़ी सफलता मिलती है। और ये जीवन काल में आपको रहस्यमय तो बनाती है, लेकिन कुछ मामलों में उदासीन, लेकिन संत, तेजस्वी और जबरदस्त बुद्धिमान और ज्ञानवान बनाती है। ऐसे व्यक्ति को आत्म साक्षात्कार के लिए कहीं जाना नहीं पड़ता है। ऐसा व्यक्ति अपने आप को बहुत जल्दी जान जाता है, आप कौन हैं, क्या करने आए हैं, किस लिए आए हैं। ये इसका कमाल है और ये रेखा आपकी हथेली में है। दूसरी बात, यहाँ पे एक मछली का चिन्ह बन रहा है भाग्य स्थान पे, कर्म के स्थान पर। ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं रहस्यमय विद्याओं की तरफ भी आपका आकर्षण बढ़ रहा है, उसकी नॉलेज भी आपको बहुत अच्छी मिलने को तैयार दिखाई दे रही है। और क्या होगा फिर, कहीं ना कहीं न्यायोचित व्यक्तित्व भी आपका उभर रहा है। एक अच्छी चीज और है, चंद्रमा से निकल करके एक रेखा इस तरह से अभी पुष्ट नहीं हुई है, सुंदर अवस्था में नहीं आई है ये करियर की रेखा, अभी कम से कम एक साल इसको लगेगा। इसका मैं उपाय दे रहा हूं, जरूर करेगा।
ये एक भाग्य योग का निर्माण करा रही है। जब ये रेखा स्पष्ट हो जाएगी और जिस तरह से ये चंद्रमा से निकल करके भाग्य स्थान पर आ रही है, ये भाग्य योग का निर्माण कर रही है। ऐसा व्यक्ति धनवान होता है। ऐसे व्यक्ति को समाज में प्रतिष्ठा और धन दोनों मिलता है। ऐसा व्यक्ति अगर राजनीति के क्षेत्र में भी अगर जाए तो बड़ी सफलता पाता है। इस तरह के लोग किसी मठ के मठाधीश अथवा जाने माने शिक्षक हो जाते हैं, ठीक है ना। तो आपका ज़्यादा क्या बन रहा है योग? या तो शिक्षा का क्षेत्र में ज़्यादा बन रहा है, या जुडिशरी के क्षेत्र में ज़्यादा बन रहा है, या मैनेजमेंट के क्षेत्र में बड़ा राजयोग बन रहा है, बड़ा भाग्य योग बन रहा है। और ऐसा करियर और धन की रेखा क्या कराती है? प्रतिष्ठा और धन दोनों देती है। प्रतिष्ठा भी खूब देती है और धन भी जबरदस्त रूप में देती है। ये स्पष्ट दिख रहा है। दूसरी बात, यहाँ पे देवगुरु बृहस्पति हल्के रूप में शनि की तरफ झुके हुए हैं। जब ये शनि की तरफ झुकते हैं तो शादी होने में देरी का संकेत करती है। ऐसे लोगों की शादी 26वें वर्ष से लेके 28वें वर्ष के बीच में हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि ये जो आपकी यूरिन रेखा है ये हृदय रेखा से इतनी दूर पे है कि 26 से लेके 28वें वर्ष के बीच में आपकी शादी के सुंदर योग बन रहे हैं, शादी हो जाएगी। अब अगर शादी होती है तो लाइफ पार्टनर कैसा रहेगा? यहाँ पे देखोगे आपकी जो ये यूरिन रेखा है हृदय की रेखा की तरफ आ रही है। निश्चित रूप से ये बता रहा है कि आपका जो लाइफ पार्टनर है वो थोड़ा सा डोमिनेटिंग हो सकता है, मानी आपके ऊपर अपना प्रभाव डालने की कोशिश कर सकता है, अपने विचार थोपने की कोशिश कर सकता है। ये चीज़ें हल्की मात्रा में रह सकती है, इसकी संभावना दिखाई दे रही है। अब ऐसा नहीं है कि जहां आप शादी कर रहे हैं वहीं ऐसा होगा। आप जो है किसी से भी शादी कर ले, आपका लाइफ पार्टनर जो होगा वो हल्का सा आंशिक रूप से डोमिनेटिंग हो जाएगा और कहीं ना कहीं आपके ऊपर अपने विचारों का प्रभाव डालने की कोशिश करेगा।
ठीक है ना, ये यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिख रहा है। लेकिन शादी के बाद जीवन कैसा रहेगा, इसके लिए एक छोटी सी टिक हमने अपनाई है। जो ये आपका भाग्य स्थान है, कर्म का स्थान, यहाँ बीचों बीच से आप एक रेखा खींच लीजिएगा। इसके बाद आप जो है अपनी मस्तिष्क रेखा देखिएगा। आपकी मस्तिष्क रेखा सुंदर है, अच्छी है। इसका मतलब है आपका फिर भी जो दाम्पत्य जीवन है काफी उत्तम रहने वाला है। इसके बाद जो है आपकी ये रेखा भी सुंदर है, तो आप अपने दाम्पत्य जीवन को अच्छी तरह से लीड करेंगे, स्पष्ट दिखाई दे रहा है। आपके संतानों के योग भी बहुत सुंदर दिखाई दे रहे हैं, बहुत गजब के दिखाई दे रहे हैं, तो चिंता वाली कोई भी बात नहीं है। अब देखिएगा, अभी आपकी करियर और धन की रेखा स्पष्ट नहीं है, पुष्ट नहीं है। इसका मतलब है चाहे आपका धन का मामला हो, चाहे आपका करियर का मामला है, उसमें अभी आपको पूरी तरह से अस्थायित्व तो नहीं मिल पा रहा है। आपके हाथ में कितना भी पैसा आ रहा हो, पैसा बच नहीं रहा है। आप धन का संचय सही रूप से नहीं कर पा रहे हैं। और जो आपकी नौकरी का मामला है या व्यापार का मामला है, उसमें अस्थायित्व नहीं दिखाई दे रहा है, अभी अस्थायित्व नहीं है। अगर आपको अपने धन में और अपने करियर में अस्थायित्व चाहिए होगा तो आपको दो काम करने हैं। क्या आप काम करेंगे? एक तो मैं आपको एक प्रकार का योगा दे रहा हूं, एक प्रकार का प्राणायाम दे रहा हूं, एक प्रकार का मेडिटेशन है, वो दिन में दो बार करना है। एक आप सुबह करेंगे और एक शाम को करेंगे। सुबह क्या करेंगे आप? नाश्ता करने के आधा या एक घंटा पहले उस प्राणायाम को करेंगे, उस योगा को करेंगे, जिसे कहते हैं दिव्य योग ध्यान क्रिया। रात्रि के समय आप डिनर करने से आधा या एक घंटा पहले योगा करेंगे। दूसरा, मैं रात्रि के समय का आपको एक महालक्ष्मी का उपाय दे रहा हूं, वो आप ही को करना है, ऐसा नहीं कि आप किसी को सौंप ले, स्वयं को करना है और तीन महीने तक लगातार करना है। जो मैं विधि दे रहा हूं उसी विधि से करना है। अगर आप वास्तव में अपने करियर में और धन में स्थायित्व की प्राप्ति चाहते हैं, उसमें कामयाबी की बुलंदियों को छूना चाहते हैं, तो ये चीज़ आपको करनी होगी। यहाँ पे एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। ये रेखा बता रही है कि आपकी आयु निश्चित रूप से बहुत अच्छी रहेगी, निश्चित ही जीवन में आपको सफलता मिलेगी और व्यापारिक जैसा कोई काम भी करते हैं तो उसमें भी तरक्की मिलेगी। और ज़्यादातर बोलने के ढंग के कारण आप अपने जीवन काल में धन कमा सकते हैं, इसकी संभावना दिखाई दे रही है। लेकिन थोड़ा खान पान के मामले में ध्यान रखिएगा, पेट से संबंधित रोग आपको परेशान कर सकते हैं। अगर आप ड्रिंक वगैरह करते हैं, दारू वगैरह का सेवन ज़्यादा करते हैं, या बीड़ी सिगरेट धूम्रपान का सेवन ज़्यादा करते हैं, या चाय कॉफ़ी का सेवन ज़्यादा करते हैं, फास्ट फूड का सेवन ज़्यादा करते हैं, तो ये चीज़ें आपके जीवन में धीरे धीरे जहर पैदा करेंगी और जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे आपके पेट की समस्याएं उभरेंगी और पेट इसके रोग आपको परेशान करेंगे, ये स्पष्ट दिख रहा है। अब यहाँ पे देखते हैं आपकी मणिबंध की रेखाएं। उसके बाद कुछ चीज़ें अच्छी हैं, कुछ चीज़ें खराब हैं, और जो चीज़ें खराब हैं उनको हम ठीक करने का उपाय दे रहे हैं, ठीक है ना। सबसे पहले मणिबंध की अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो ये पहली रेखा है, सुंदर है, ये आरोग्य की रेखा है, आपकी तंदुरुस्ती की रेखा है, आपकी स्वास्थ्य की रेखा है। ये रेखा ठीक तो है, लेकिन आप बीच-बीच में देखेंगे तो बहुत सारी रेखाएं इसको डिस्टर्ब कर रही हैं। तो इसका मतलब है बड़ी बीमारी तो नहीं है जो जीवन को संकट में डाल दे या जीवन को क्या करे, लाइलाज बीमारी पैदा करे जिसकी जो है इलाज ही ना हो, ऐसा नहीं है। लेकिन जो मौसमी बीमारियां हैं, जो वायरल बीमारियां हैं, वो ज़्यादा आपको अटैक कर सकती हैं। इसके लिए योगा और प्राणायाम आप बराबर करते रहें। दूसरी रेखा आपकी बहुत अच्छी है, ये है धन और संपत्ति की रेखा, ये बहुत शानदार है। अगर आपकी करियर और धन की रेखा भी बहुत अच्छी हो जाए तो न तो धन के मामले में आपको ज़्यादा सोचना पड़ेगा और न संपत्ति के मामले में आपको ज़्यादा सोचना पड़ेगा। बहुत बेहतरीन रेखा है। आपकी हथेली में तीसरी रेखा भी बड़ी साफ सुथरी है, बहुत महत्वपूर्ण है। ये रेखा बता रही है कि आने वाले समय में आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का शानदार सुख मिलने वाला है। ये रेखा स्पष्ट तरीके से बता रही है।
अब आपके मणिबंध में तीन बेहतरीन रेखाएँ हैं। इसका मतलब है कि आपके जो त्रिजन्म है, पिछला जन्म, ये जन्म और आने वाला जन्म, ठीक है ना, अभी मुक्ति नहीं है, अभी एक और जन्म है आपका। उसके बाद तय होगा कि आप मोक्ष की प्राप्ति करेंगे कि नहीं करेंगे। अभी मोक्ष नहीं है, अभी एक जन्म और है। ये रेखाएँ बता रही है कि पूर्व जन्म में आपने वास्तव में बहुत उच्च और पुण्य कर्म किए हैं और उन उच्च और पुण्य कर्मों की वजह से आपको फिर से मनुष्य योनि प्राप्त हुई है। चौरासी लाख योनियों में आपको भटकना नहीं पड़ा है, सीधा सीधा आपको मनुष्य योनि प्राप्त हुई है। और आपका जो जन्म है, जिस वंश में आप हैं उसी वंश के आप पूर्वज थे, उसी वंश में आपने जन्म लिया है, जिसके कारण आपका लिंग भी नहीं बदला है। आप मेल पुरुष, मेल हैं और मेल ही आपने जन्म लिया है। और सात पीढ़ी पूरी होने के पहले ही आपका जन्म हो गया है, जिसके कारण आपका डीएनए भी नहीं बदला है। ये स्पष्ट तरीके से आपका केतु बता रहा है, जो कलेक्टिव कर्माजों को दिखाता है, ठीक है ना। और अच्छी विद्या आपको प्राप्त होगी। यहाँ पे सूर्य में ये विद्या रेखा भी यही कह रही है कि आपको अपने क्षेत्र में ऐसी नॉलेज अर्जन होगी कि लोग पूछ पूछ कर आपसे काम करेंगे। अच्छा धन आप प्राप्त करेंगे, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। लेकिन इन दोनों का बीच का गैप ये बता रहा है कि जीवन काल के पैंतीसवें वर्ष तक धन के मामले में तीन चीजों में से एक चीज रहेगी। या तो खर्चीला स्वभाव बहुत ज़्यादा रहेगा, या तो धन के मामले में संघर्ष रहेगा, या धन के महत्व को समझ नहीं पाएंगे। लेकिन इन तीन चीज़ों में से एक या दो चीज़ें आपके जीवन में रहेंगी। उसके बाद ठीक है, उसके बाद धन का संचय भी ठीक है और धन का मैनेजमेंट भी यहाँ पे अच्छा दिखाई दे रहा है। यहाँ पे स्पष्ट तरीके से ये चीज़ें हमने देखी हैं। अब आपकी हथेली में एक चीज़ बहुत ज़्यादा नेगेटिव है, ये है जो आप पे नज़र लगी हुई है, जिसका प्रभाव जीवन के तमाम आयामों पे पड़ रहा है। इसी को आपने ठीक करना है। अगर आप अच्छी नौकरी पाना चाहते हैं, अच्छा पद पाना चाहते हैं, समाज में बहुत बड़ी मन मान प्रतिष्ठा पाना चाहते हैं, एक सुखी और संपन्न गृहस्थ जीवन पाना चाहते हैं, एक शानदार स्वास्थ्य के मालिक बनना चाहते हैं, निश्चित तौर पे इस चीज़ को आपने खराब ख़त्म करना है। अब ये चीज़ है, आप अपनी हथेली को अगर शानदार रूप में देखें तो आपकी हथेली में एक दूसरे को काटती हुई अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे जाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है पूरी तरह से। पूरी हथेली को जाल ने घेर रखा है और इसका सबसे पहला प्रभाव पड़ रहा है आपके मन पर और आपके मस्तिष्क पे। कहीं ना कहीं जीवन में उलझन दिखाई दे रही है वर्तमान समय में। कभी-कभी कंफ्यूजन बढ़ जाता है, कभी-कभी आप दुविधा में पड़ जाते हैं और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है वो धीरे-धीरे क्षीण होने बैठ जाती है। आप सही से डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं कि करना क्या है, जिस चीज़ को मैं कर रहा हूँ वो होगा भी या नहीं होगा, ये यहाँ पे थॉट आ रहे हैं। दूसरा इसका जो प्रभाव है कहीं ना कहीं आपके स्वास्थ्य पर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, ये विकार देने की कोशिश कर रही है जो जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। तीसरा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे डालने की कोशिश कर रही है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता, कुटुंब का रिश्ता, उसका जो वास्तव में चरम सुख का भोग आपको करना चाहिए, जो चरम सुख का भोग आपको मिलना चाहिए, उसके आगे ये परिस्थितियों को खड़ी करने की कोशिश कर रही है। चौथा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ रहा है। आर्थिक रूप से ये आपको बीमारों अवस्था में ले जाने की कोशिशें कर रही है। ये बहुत तगड़ी नज़र दोष आपके अंदर है, नज़र लगी हुई है, ठीक है ना। और पांचवा इसका जो प्रभाव है, आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पे तीव्र रूप में पड़ती हुई दिखाई दे रही है। जो आपका सफलता का स्तर होना चाहिए था, वो सफलता का स्तर, वो पैराग्राफ नीचे की तरफ, माइनस की तरफ आता हुआ दिखाई दे रहा है। मानी जीवन के लिए जो बहुत जरूरी है ये पांच आयाम, ये जो नज़र आप पे लगी हुई है, जो तंत्र प्रयोग आपके लिए किया गया है, उसका प्रभाव यहाँ पे जबरदस्त रूप में इन पांच चीजों पर पड़ रहा है। अब इनको कैसे ठीक करें? ये कोई तंत्र मंत्र या पूजा से नहीं ठीक होते हैं। ये आपके शरीर में घुसा है तो उसको बाहर निकालने के लिए आपको शारीरिक क्रियाएं करनी है। और ये किसी कोई यज्ञ करे आपके लिए, कोई पूजा करे आपके लिए, कोई हवन करे आपके लिए, उससे नहीं होगा। ये आपके शरीर के अंदर बैठी हुई है, आप ही को बाहर निकालनी है। लेकिन कैसे?
देखिएगा, आप रोज स्नान करते हैं, नहाते हैं, नहाइए। मैं एक वनस्पति स्नान दे रहा हूँ, आप एक क्रिया के द्वारा उस वनस्पति स्नान को कीजिएगा, जितने दिन के लिए मैं कहूँगा निरंतर, और उसमें त्रुटि नहीं रखनी है कि आज ये भूल गए, कल वो भूल गए और चल रहा है, नहीं। पहले ध्यान से पढ़ें कागज को क्या लिखा हुआ है। मैं जो व्हाट्सअप कर रहा हूँ आपको, उसको पढ़िए और उतने दिन तक वो चीज़ करिएगा, ठीक। अब जब आप क्या करेंगे, स्नान कर देंगे कि आपकी जो रोम छिद्र हैं शरीर के वो खुल जाएंगे। अब उसके खुलने के बाद आप क्या करेंगे, आप सूर्य क्रिया करेंगे। सूर्य क्रिया से क्या होगा कि जो आपके रोम छिद्र खुले हैं, उस बदन भीगा हुआ है, उसमें पावर सोखने की शक्ति ज़्यादा आ जाएगी। फिर आप जब सूर्य क्रिया करेंगे और भगवान सुबह भगवान सूर्य जब लालिमा लिए हुए होंगे, उसके आगे अगर सूर्य क्रिया करेंगे तो उससे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो धीरे धीरे भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आते हुए एक्टिव हो जाएंगे। और उसके बाद आप एक दो दो मिनट की हैं ये सारी चीज़ें, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया करेंगे। इससे क्या होगा, आपकी श्वास प्रश्वास से जो अच्छी हवा है, जो पॉजिटिव ऊर्जा है, वो आपके शरीर के अंदर घुसने बैठ जाएगी और धीरे धीरे उन रोम छिद्रों से वो नेगेटिव ऊर्जा बाहर होने बैठ जाएगी और उससे आपके मस्तिष्क में कुछ ना कुछ हलचल होने बैठ जाएगी। शरीर का जो पूरा ढांचा है कहीं ना कहीं वो एक कर्व लेने बैठ जाएगा और आपकी हथेली की रेखाएं बदलेंगी और आपका नज़र दोष धीरे धीरे चला जाएगा और जीवन में जो चीज़ें नेगेटिव हैं वो पॉजिटिव स्थिति में बढ़ने बैठ जाएंगे। चाहे आपका करियर का मामला है, चाहे आपका स्वास्थ्य का मामला है, चाहे आपका धन का मामला है, चाहे आपका परिवार का मामला है, चाहे आपका समाज का मामला है, सारी चीज़ें मैनेज अवस्था में आ जाएंगी। और उससे फ़ायदा क्या होगा, चाहे आपका शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे आपकी जीवन की खुशहाली हो, चाहे जीवन की ऊर्जा हो, चाहे इसका उत्साह हो, ये संवर्धन हो जाएगा और ये चीज़ें परस्पर तरीके से आपके अंदर आ जाएंगी। तो इन चीज़ों को मैं आपको दे रहा हूँ, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा।
मस्तिष्क रेखा पूरी हथेली को पार कर रही है। ये बता रही है कि वर्तमान में आप बहुत ज़्यादा सोचने बैठ गए हैं। ज़्यादातर आप हर समय कल्पनाओं में डूबे रहते हैं और आपका जो मन है वो भी एकाग्रचित कम हो पा रहा है, लेकिन श्रेष्ठ सफलता आप हासिल करने वाले हैं ये दिखा रहा है। लेकिन आपका मन फिर भी जीवन में ज़्यादातर कल्पनाओं में डूबा रहेगा, क्योंकि कल्पना शक्ति आपके अंदर बहुत ज़्यादा है। आपकी हृदय की रेखा वृहस्पति पे मिलती हुई दिखाई दे रही है, वृहस्पति के गुण आ रहे हैं। ये बता रहा है चाहे जीवन में आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन निश्चित ही आप व्यतीत करेंगे। मंगल से धीरे धीरे एक रेखा आके इस पे मिल रही है, इसे अच्छा नहीं माना जाता है। ये दाम्पत्य जीवन का जो सुख है उसके भोग में परिस्थितियाँ खड़ी करता है। व्यक्ति अपने दाम्पत्य जीवन का सही से भोग, चरम सुख का भोग नहीं कर पाता है। तो दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसमें मंगल का उपाय दूँगा, जरूर करिएगा। जीवन की रेखा पूरी तरह से पीछे की ओर झुक रही है। परिवार के प्रति बहुत ज्यादा समर्पण का भाव रहेगा। यहाँ पे ये बता रहा है कि विदेश यात्राएँ भी अच्छी रहेंगी। बाकी हमने सारी रेखाएँ यहाँ पे देख ली हैं जो महत्वपूर्ण हैं। यहाँ पे ये बता रहा है कि सूर्य के पुष्ट और सुंदर होने पर यश की प्राप्ति होगी, पुत्र संतान सुख मिलेगा और अच्छा खासा धन लाभ आपको जीवन में हासिल होगा, विपुल संपत्ति जिसे कहते हैं। धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, लेकिन यहाँ पे तिल है। ये बताता है कि जीवन में व्यक्ति को थोड़ा सतर्क रहना चाहिए। कोई न कोई ऐसे में व्यक्ति थोड़ा सा जो मान प्रतिष्ठा है वो भंग होने की संभावना रहती है। तो इस तिल को कैसे ठीक करें, इसके लिए भी एक छोटा सा उपाय दे रहा हूँ, जरूर करिए, ये बहुत महत्वपूर्ण है। थोड़ा फोकस बढ़ाने की ज़रूरत है, एकाग्रता बढ़ाने की ज़रूरत है और ऐसा समझे कि बहुत ज़्यादा मेहनत और परिश्रम के बाद ही चीज़ों में सफलता की प्राप्ति होगी। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की अच्छी खासी इच्छा रहेगी। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी है, लेकिन मनी मैनेजमेंट में थोड़ा कमी दिखाई दे रही है। सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व बना रहेगा।
शुक्र का पर्वत बहुत अच्छा है, लेकिन थोड़ा जाल दिखाई दे रहा है तो वर्तमान में किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंताएँ भी कर रहे हैं और ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, परिश्रम कर रहे हैं, तो भी आपकी दृष्टि से देखें तो अभाव की स्थिति नज़र आ रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की वास्तविक अनुभूति होनी चाहिए उसमें कमी दिखाई दे रही है। जो उपाय मैंने गिनाए हैं वो जरूर करें, लाभ होगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा जीवन में और एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, इसके बारे में हमने बता दिया है। शनि भी आपका अच्छा है, इसका लाभ आने वाले समय में आपको निश्चित रूप से बहुत अच्छा मिलेगा। कभी-कभी बेवजह की चिंताएं करते हैं या कुछ ना कुछ आपके जीवन में ऐसी वजहें आ जाती हैं जो थोड़ा तनाव देती हैं। सुबह उठने में थोड़ा आलस्य ज़्यादा रह सकता है, इस आलस्य को आपको त्यागना होगा। सूर्य अभी पूरी तरह से ऊर्जा से ओतप्रोत नहीं है, तो दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसको जरूर करें, बहुत अच्छा लाभ होगा। आपका बुध अच्छे रूप में आ रहा है, बहुत जल्दी इसका लाभ आपको दिखने बैठ जाएगा। चंद्रमा भी आपका ठीक रूप में आ रहा है, तो आगे चलकर आपका मन मजबूत रहने वाला है, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ने वाला है और कहीं ना कहीं आपका पाचन तंत्र भी ठीक रहने की संभावना दिखाई दे रही है और क्रिएटिविटी आपके अंदर ज़्यादा रहेगी, ये दिख रहा है। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है, उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।